नमास्कार दोस्तों, पिछले हफते हिंडनबर्ग रिसर्च नाम की एक अमेरिकन कम्पनी ने एक रिपोर्ट निकाली जिसमें कुछ बहुत बड़े और भारी आरोप लगाये गए इंडिया के सबसे अमीर आदमी Mr. Gautam Adani पर नतीजा ये हुआ इस रिपोर्ट के आने के सिरफ तीन दिन के अंदर अंदर 65 बिलियन डॉलर्स का नुकसान हुआ Adani Companies को जाहिर सी बात है आप जानना चाहेंगे कि आकिर है क्या इस रिपोर्ट के अंदर लेकिन इससे भी दिल्चस बात ये है दोस्तों कि हिंडन बर को इतना भरोसा है अपनी रिपोर्ट पर इन्होंने खुले आम चैलेंज किया Adani Companies की Legal Team को हिंबत है तो Legal Case फाइल कर दो हिंडन बर के खिलाफ अगर हमारी बात पर यकीन नहीं हम केस लडने के लिए तयार है Actually अगर हिंडन बर की बात गलत निकलती है तो Adani को revenge लेने के लिए केस भी करने की जरूत नहीं पड़ेगी क्योंकि हिंडन बर की predictions गलत होई तो उन्हें खुद भारी नुकसान उठाना पड़ेगा ऐसा इसलिए क्योंकि उन्होंने Adani के stocks की short selling करी है Short selling आखिर होती क्या है? क्या ये report politically motivated है? और exactly क्या बताया गया है इसके अंदर? आईए समझते हैं पूरी कहानी को आज किस वीडियो में Adani Group companies are continuing to face backlash after report from Hindenburg Research 24 जनवरी को Hindenburg की report आते ही Adani Group ने इसका content कर दिया था Major short seller Hindenburg Research Hindenburg Research Hindenburg Research Hindenburg Research Hindenburg ने जब अपनी report जारी की थी तब कहा था कि corporate इतिहास का सबसे बड़ा fraud है अब Adani को तो हर कोई जानता है इंडिया में at least लेकिन Hindenburg Research company का नाम आप में से कई लोगों ने पहली बार सुना हुआ तो इस company के बारे में थोड़ा जान लेते हैं इस company की स्थापना करी गई थी साल 2017 में Nathan Nate Anderson नाम के एक आदमी के द्वारा यह आदमी प्रोफेशन से एक Chartered Financial Analyst और Chartered Alternative Investment Analyst है यह प्रोफेशन का नाम है बड़ा हटा गटा प्रोफेशन है सुनने में complicated लग रहा है तो शौट में समझ लो कि यह Financial Analyst है Hindenburg Research Company का काम है Financial Research करना यह company कहती है कि इनकी research ऐसी चीजों को लेकर होती है जहां पर information पता लगानी आसान नहीं होती Uncovering hard to find information from atypical sources Anderson की बाद करी जाए तो इन्होंने अपनी पढ़ाई University of Connecticut से करी थी इनकी degree international business में है शुरुवात में इन्होंने इसराइल में ambulance driver के तौर पर काम किया था जिसके बाद यह America move किये थे अपने financial career की इन्होंने शुरुवात करी थी investment management companies में काम करके जब इन्होंने Hindenburg Research Company बनाई साल 2017 में तो इस company के नाम के पीछे एक purpose था Hindenburg जो नाम है यह आता है साल 1937 में हुई एक tragedy से बड़े ही पुराने समय की बात है कि एक बड़ा सा हवाई जहाज होता था Hindenburg नाम से यह हवाई जहाज aeroplane वाला नहीं बलकि एक airship थी है यह airships आज की दिन वैसे बहुत कम देखने को मिलती है Anderson stock market में हुए disasters को 1937 के इस disaster से compare करते है यह कहते हुए कि यह सारे man-made disasters है और इनकी company का purpose इनकी राय में है ऐसे stock market में Hindenburg type disasters को होने से रोकना इसलिए दोस्तों Hindenburg एक financial research company होने के लावा एक activist type company भी है यह activism करते हैं दुनिया की भलाई के लिए कि दुनिया भर में ऐसे stock market के disasters ना देखने को मिले और यह अपना activism करते हैं short selling के जरीए तो अब short selling समझते हैं actually में होता क्या है normally अब पैसा लगाते हो किसी stock में इस उमीद से कि उस company का stock price उपर जाएगा और तब जाके आपको मुनाफ़ा मिलेगा profit मिलेगा short selling में आप पैसा लगाते हो इस उमीद से कि किसी company का stock price नीचे जाएगा और तब जाके आपको मुनाफ़ा मिलेगा profit मिलेगा समझे बात को जाहिर सी बात है यह तभी आप करना चाहोगे जब आपको उमीद है कि किसी company का stock price नीचे जाने वाला है जब आपको लगता है कि कोई company overvalued है exactly short selling का process क्या है इसकी details में नहीं जाऊँगा चीजों को simple रखने के लिए लेकिन एक चीज आप समझ गए होगे कि short selling करना भी पैसा कमाने का एक तरीका है और इस चीज को Hindenburg मना भी नहीं करता Hindenburg company का कहना है कि हम पहले अपनी financial research करके companies के fraud को expose करेंगे और फिर जिस company को हमने expose किया है उस पर हम अपना पैसा लगाएंगे short selling करके हम दाव लगाएंगे कि इस company का stock भी नीचे गिरेगा और इस fraud के चलते हम खुद भी पैसे कमाएंगे बड़ा कमाल का business model है ये लेकिन ये काम बड़ा risky है क्योंकि short selling करते वक्त आपके losses की potentially कोई upper limit नहीं होती अब normally जब आप किसी company के stock खरीदते हो इस उमीद में कि वो उपर जाएंगे मानलो आपने 1000 रुपे लगाए Apple के stock में ज्यादा से ज्यादा बुरी चीज क्या होगी कि उस Apple का stock बिलकुल zero हो गया और आपने सारे 1000 रुपे अपने खो दिये आपका नुकसान 1000 रुपे का हुआ लेकिन short selling करते वक्त आप इस पर पैसा लगा रहे हो कि वो stock कितना नीचे जाएगा अब नीचे जाने की जगे है अगर वो उपर चला गया उपर तो वो कितना भी जा सकता है वो 100% बढ़ सकता है 200% बढ़ सकता है 300% 1000% बढ़ सकता है आपने अगर 1000 रुपे लगा है short selling में तो उसका नुकसान आपको 10,000 रुपे का भी हो सकता है एक लाक रुपे का भी हो सकता है अगर वो इतना उपर चला गया stock तो तो नॉर्मल stock market में invest करने से कही ज्यादा रिस्की काम है short selling करना अब ये समझ लिया आईए समझते हैं अडानी ग्रुप के उपर लगाई गई allegations को अडानी ग्रुप के अंदर साथ major stock listed companies है बहुत सारे अलग-लग sectors में फैली हुई है ये अडानी green energy जो renewable power generation करती है अडानी enterprises जो coal mining और trading करती है अडानी transmission जो power transmission का का काम करती है अडानी total gas, gas distribution के लिए अडानी power, coal based power generation के लिए अडानी ports के लिए और अडानी विल्मर जोकी एक joint business है Singapore की विल्मर international के साथ कुछ साल पहले तक अडानी company के operations इतने बड़े और diversified नहीं थे जाद तर गुजरात तक ही सीमित थे लेकिन पिछले कुछ सालों में जबरदस्त growth देखने को मिली growth इतनी ज्यादा थी कि एक समय पर अडानी दुनिया के third richest आदमी बन गए इनकी net worth 120 billion dollars पहुँच गई और इस 120 billion dollars में से 100 billion dollars से ज्यादा सिरफ पिछले 3 साल में आई थी वो अलग बात है कि जब से हिंडनबर की report निकली ये पहले चौते spot पर फिसले और फिर 8th spot पर है जिस समय पर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ टोटल में अडानी ग्रूप के शेर्स ने करीब 65 billion dollars लूस की है market value में जो कि 4 लाख करोड रुपे से भी ज्यादा रकम होती है और आब आईए इस report को थोड़ा गहराई से देखते है 106 page की report है ये इस report का title है अडानी ग्रूप मतलब इनकी राय में corporate इतिहास का यहाँ पर सबसे बड़ा fraud हो रहा है हिंडनबर्ग research का कहना है कि इन्होंने 2 साल से ज्यादा लगा इस research को करने में ये अडानी ग्रूप पर बहुत सारे allegations लगाते हैं money laundering, stock manipulation, accounting fraud, corruption, theft of taxpayer funds, offshore shell companies का बनाया जाना इनका कहना है कि अडानी ग्रूप की companies focus रही है चार अलग-अलग government fraud investigations का रिपोर्ट में बताया गया है गौतम अडानी के छोटे भाई राजेश अडानी के बारे में कहा है कि साल 2045 में directorate of revenue intelligence ने इनको accuse किया था allegedly ये दो बार arrest किये जा चुके हैं forgery और tax fraud के लिए और बाद में इन्हें as managing director प्रमोट किया गया अडानी ग्रूप का अगला आरोप लगा है गौतम अडानी के brother-in-law समीर वोरा पर कहा है allegedly कि ये diamond trading scam के ring leader थे इन्हें बाद में प्रमोट किया गया as the executive director अडानी ऑस्ट्रेलिया डिविजिन के लिए फिर आरोप लगा है गौतम अडानी के बड़े भाई विनोध अडानी पर कि allegedly इन्होंने अलग-अलग देशों में जाकर offshore shell companies बनाई और money laundering की इन्होंने allegedly रिपोर्ट में लिखा गया है कि हिंडन बर्ग ने 38 offshore shell companies identify करी मौरिश्यस देश में जिसे विनोध अडानिया उनके close associates के द्वारा control किया जाता है और कई और tax havens जैसे की Caribbean islands में इनकी companies देखी गई ये कहते हैं कि कई ऐसी shell companies है जिनकी कोई website तक नहीं है कुछ की website है तो उन पर सिरफ stock photos लगा रखी है कोई employees नहीं है उन companies के कोई डंका address तक नहीं है वैसे यही shell companies का आरोप लगा था Panama Papers के expose में अगर आपको याद हो बहुत बड़ा expose जो हुआ था Hindenburg ने कहा है कि इनोंने कई RTI applications भी file करी थी SEBI के साथ ये पता लगाने के लिए कि ये offshore funds actually में part है ongoing investigation का या नहीं ये कहते हैं कि एक Cyprus based company है New Lina नाम से जिसका एक समय पर 95% portfolio सिरफ Adani Green Energy Shares से बन रहा था 420 million dollars इस company ने Adani Green Energy Shares में invest किये और इस company को operate किया जा रहा था Amicorp Incorporation Services Company के दोआरा और apparently Amicorp ने एक बड़ा key role निभाया था 1MDB International Fraud Scandal में जिसमें 4.5 billion dollars पैसे चुराए गए Malaysian taxpayers से ऐसे ही बहुत सारे examples इन्होंने report में दे रखे हैं अपनी अगर आप और detail में इन examples को पढ़ना चाहते हैं तो मैं link इस report का नीचे डाल दूँगा यह कहते हैं कि अगर Gotham Adani ने कुछ गलत नहीं किया है तो उन 88 सवालों का जवाब यह दे सकते हैं तो अब देखते हैं कि Adani Group की companies की तरफ से इस report को लेकर क्या जवाब आता है 27 January वो date थी जब पहला response आता है जिसमें Adani Company एक presentation देती है जिसका title होता है Myths of Short Seller अपने response में बताते हैं कि कैसे इनके पास अच्छी credit ratings हैं जो Adani Group की companies हैं वो अलग-अलग regulations को meet करती हैं जिने सरकार ने specify किया है इस से करीब दो दिन पहले 25 जनवरी को Adani Group के जो CFO है उन्होंने कहा कि यह जो report की timing है वो बताती है कि यहाँ पर कुछ गलत intention है इस report को निकालने के पीछे यहाँ पर Adani Group की reputation को undermine करने की कुशिश करी जा रही है और हमारी जो आने वाली follow-on public offering है उसे damage करने के लिए यह किया गया है 26 जनवरी को जो group के head legal है वो धमकी देते हैं Hindenburg को कि वो legal action लेंगे और response में Hindenburg Research Company कहती है कि bring it on जो legal action लेना है low अब एक सवाल यहाँ पर यह उठता है कि Hindenburg Research Company इतनी confident क्यों है क्यों हो इतना भरोसा है इन्हें अपने उपर इनका past track record देखना चाहिए इससे पहले कई companies पर इन्होंने आरोप लगाये और short selling करी जैसे कि Nikola, Wins Finance, Genius Brands, China Metal Resources, Utilization कुल मिला के 2017 से जबसे एक company बनी है कम से कम 16 अलग-अलग companies पर आरोप लगाये जा चुके हैं और उनकी short selling करी गई है September 2020 में इन्होंने Nikola company को लेकर ऐसी ही report निकाली थी कहा कि ये company जूट बोल रही है उस report के आने के बाद जो Nikola के founder और executive chairman थे उन्होंने company से resign कर दिया और दो साल बाद Nikola company के shares 71% नीचे गिरे माई 2020 में Hindenburg ने China Metal Resources Utilization Company को target किया ये कहते हुए कि बहुत सी चीजे गलत करने लग रहे हैं ये irregularities हैं इस company में fraud हो रहा है और उसके बाद इस company के shares 90% गए जून 2020 हिंडनबर्ग ने genius brands company के बारे में लेखा जिसका share price था 6.86 dollars per share report आने के बाद इसका share price नीचे गिरकर 1.5 dollars per share हो गया दो महीने के अंदर-अंदर इन सारे cases में हिंडनबर्ग ने कोई ना कोई fraud या scam होने का आरोप लगाया और फिर जाकर short selling करी एक Bloomberg report हमें बताती है कि करीब 30 companies जिने हिंडनबर्ग ने target किया है on average अगले ही दिन report आने के बाद वो 15% down चली गई उनका stock और अगले 6 महिने में on average 26% उनका stock down गया है तो track record देखा जाए काफी अच्छा है हिंडनबर्ग company का जिस-जिस company को हिंडनबर्ग ने target किया उनमें से कई companies का stock नीचे crash कर गया और कईयों पर फिर investigations भी कराई गई लेकिन फिर भी इसमें कोई doubt नहीं है कि जो काम यहाँ पर short selling का हो रहा है यह बहुत risky काम है especially क्योंकि Nicola company का जो example मैंने बताया आपको उसमें हमें बाद में पता चला कि हिंडनबर्ग ने 43% stock को short sell कर रखा था एक company के almost आधे stocks को short sell कर रखा था जो कि बहुत बड़ा amount होता है अगर नुकसान होता Nicola company के case में हिंडनबर्ग को तो नुकसान बहुत बहुत बड़ा होता अडानी के case में हम नहीं जानते कि exactly कितना ज्यादा short sell किया है हिंडनबर्ग ने हो सकता है आने वाले time में हमें पता चले अपनी timeline पर हम वापस आएं तो 29 जनवरी को अडानी के द्वारा एक और response आता है हिंडनबर्ग की 106 page की report का counter किया जाता है 413 pages के द्वारा अडानी group अपनी report निकालता है इस हिंडनबर्ग की report को counter करने के लिए ये कहते हैं कि selective और manipulative presentation की गई है public domain में एक false narrative बिठाने के लिए साथ ही साथ ये कहते हैं कि यहाँ पर Indian institutions को undermine किया जा रहा है और ये इंडिया पर एक attack है अडानी पर नहीं ये इंडिया पर attack है बड़ा interesting response अडानी का कहना है कि 88 में से 65 questions ऐसे हैं जिनके जवाब publicly available हैं अगर financial statements को पढ़ा जाए stock exchange disclosures को देखा जाए तो इनके जवाब publicly मिल जाएंगे और बाकि जो 18 questions हैं वो public shareholders और third parties को लेकर हैं वो अडानी से लेना देना नहीं है उनका और आखरी वचे 5 questions baseless हैं और imaginary fact patterns पर based हैं इस response के response में Hindenburg का response आता है कि किसी भी सवाल का actually में जवाब नहीं दिया है अडानी ग्रूप ने Hindenburg कहता है कि अडानी ग्रूप अपने response में सिर्फ यही कहे जा रहा है कि हमारे पास government regulatory bodies का approval है सारा data publicly available है लेकिन properly किसी भी सवाल का जवाब नहीं आया देश भक्ती को लेकर Hindenburg ने कहा fraud cannot be obfuscated by nationalism or a bloated response that ignores every key allegation we raised इनका कहना है कि ये nationalism का argument use करना यहाँ पर सिर्फ एक बहाना है सवालों से छुपने की कोशिश करी जा रही है Hindenburg कहता है कि we believe India is a vibrant democracy and an emerging superpower with an exciting future तो ये बात तो काफी clear है कि Hindenburg इंडिया की democracy पर या superpower होने पर कोई सवाल नहीं उठा रहा है उनके अपने शब्दों में उनका sole target यहाँ पर है Adani Group और 60 साल के Mr. Gotham Adani overall देखा जाए तो Hindenburg इतना confident है अपनी allegations को लेकर कि इन्होंने अपनी report के चौते point में ही कहा है अगर हमारी सारी investigations को ignore भी कर दो जो हमने इस report में बताया है और Adani Group की साथ की companies के financials को अगर सिरफ face value पर लो तो भी ये 85% overvalued है दोस्तो जब से ये मैंने वीडियो shoot किया था 31 जनवरी को और आज 2nd फरवरी है जिस दिन ये वीडियो release होगा इसी बीच कुछ बहुत बड़े updates आए इस कहानी में ऐसे updates जिने देखकर लगता है कि Adani Group की companies के लिए मुश्किले बढ़ रही है तीन बड़े updates पहला Forbes ने accuse किया है Adani को कि इन्होंने अपने ही shares खुद से खरीदे अपना stock price बढ़ाने के लिए दूसरा, Credit Suisse एक बहुत बड़ा investment bank है, Switzerland में based है इन्होंने कहा है कि अब से ये Adani की bonds को as a collateral नहीं accept करेंगे अगर कोई भी loan लिया जाता है इस bank से Basically, Credit Suisse ने zero lending value assign कर दी है Adani Group की bonds को इसके बाद यही चीज कहीं City Group की wealth unit ने भी और तीसरा, Adani Group ने अपने FPO को cancel कर दिया इन्होंने कहा कि इनका share price इतना fluctuate कर रहा था कि moral grounds पर इन्होंने अपने FPO को cancel कर दिया कूल मिला कि जो total losses Adani Group की companies को अब देखने को मिल रहे है वो 86 billion dollars के हो चुके है एक चीज तो पक्की है दोस्तों आने वाले time में ये एक win-lose situation है अगर Hindenburg की ये report सही है तो फाइदा यहाँ Hindenburg को होगा और नुकसान सिरफ Adani को लेकिन अगर Adani यहाँ पर सही है और ये report गलत है तो फाइदा Adani को होगा और नुकसान सिरफ Hindenburg को आपकी क्या राय है याँ आपर नीचे comments में लिख कर बताईए वीडियो पसंद आया तो Finance Series के और वीडियो यहाँ क्लिक करके देख सकते हैं ऐसी ही चीजों को और details से समझने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद